डीजल पेट्रोल की कीमतें, महंगाई, राष्ट्रवाद का नशा, सांप्रदायिकता का जहर, बेरोजगारी, तमाम सारे मुद्दों पर भले ही आप नरेंद्र मोदी को कोसते रहें, मगर पांच राज्य के नतीजों ने यह दिखा दिया है कि नरेंद्र मोदी आज भी देश की जनता की आशा और आकांक्षा बने हुए हैं। नरेंद्र मोदी की तरफ देश की जनता उम्मीदों से देख रही है और वह उम्मीद बने हुए हैं। सवाल उठता है कि कांग्रेस कब तक अंतहीन सिलसिला जारी रखेगी इंतजार का कि नरेंद्र मोदी कब विफल होंगे और कब हम सत्ता में वापसी करेंगे। इस बीच आम आदमी पार्टी ने जिस तरह से धमाकेदार जीत पंजाब में दर्ज की है, कांग्रेस के विकल्प के रूप में आम आदमी पार्टी तेजी से आगे बढ़ रही है और आज जिस तरह से पंजाब की जीत के बाद अरविंद केजरीवाल ने हुंकार भरी है, उन्होंने साफ कर दिया है कि उनकी आंखों में देश भर में छा जाने का सपना है और उस सपने के तहत बहुत जल्दी ही उनका राजस्थान प्लान भी शुरू होने वाला है। पहले गुजरात पर फोकस करेंगे और समानांतर राजस्थान पर फोकस करेंगे। यह कांग्रेस के लिए बड़ी चुनौती है, क्योंकि पंजाब गंवाने के बाद कहा जा सकता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते हैं कि हमें महात्मा गांधी के कांग्रेस मुक्त होने का सपना पूरा करना है और पंजाब जाने के बाद नरेंद्र मोदी अपने सपने की तरफ एक कदम और आगे बढ़ाए हैं। फिर सवाल उठता है कि कांग्रेस के लिए अब क्या बचा है। कहते हैं कि कांग्रेस इतनी बर्बाद हो चुकी है कि अब राख से ही कोई निर्माण उठेगा, मगर मैं बार-बार कहता हूं कि कांग्रेस पस्त हो चुकी है, उस बुजुर्ग की तरह देहरी पर पड़ी हुई है जो परिवार में कोई सुने न सुने, अच्छे बुरे का सलाह बस देने के काबिल बची है। तो क्या आम आदमी पार्टी अब पूरे देश में कांग्रेस का विकल्प बनने जा रही है? यह कांग्रेस के लिए खतरे की घंटी भी है। मगर विकल्प क्या है? क्या कांग्रेस पीढ़ीगत बदलाव नहीं कर सकती है? आखिर क्यों हरीश रावत, अमरिंदर सिंह, दिग्विजय सिंह, कमलनाथ जैसे नेता, मल्लिकार्जुन खड़गे जैसे नेता बार-बार कांग्रेस को याद आते हैं? ले देकर एक sachin pilot बचे हैं। कहा जा रहा है कि जो कुछ हुआ उसे वापस तो नहीं पाया जा सकता है, मगर प्रियंका गांधी और sachin pilot की जोड़ी को आगे रखकर कांग्रेस उम्मीद दिखा सकती है। मगर उम्मीद दिखाए कैसे? राजस्थान में लोग कहते हैं कि 20-30 सालों में ऐसी भ्रष्ट सरकार नहीं देखी जहां पर कोई मंत्री और विधायक बिना पैसे का काम नहीं करता है। जब आपकी सरकार इतनी भ्रष्ट हो, जब आप विधायकों को पूरी तरह से छूट दे रखे हो लूटने की, फिर जनता में क्या कहकर जाएंगे और क्या कहकर वोट मांगेंगे? केवल सांप्रदायिकता के आधार पर डरा डरा कर कब तक वोट लेते रहेंगे? आप स्वच्छ प्रशासन नहीं दे पा रहे हैं क्योंकि आपको लगता है कि sachin pilot की तरफ विधायक चले जाएंगे और हम गद्दी गंवा देंगे। इस चक्कर में कहा जा रहा है कहीं ऐसा न हो कि अशोक गहलोत दिग्विजय सिंह वाली हालत कर दें, जिस तरह का उन्होंने मध्य प्रदेश का किया था कि अगले 20 सालों तक कांग्रेस आए ही नहीं। तो फिर क्या विकल्प बचता है sachin pilot के पास? या तो वह अप्रैल, मई, जून, जुलाई तक राजस्थान की सत्ता ले लें, अगर नहीं मिलता है तो बहुत लोग कह रहे हैं कि आम आदमी पार्टी की तरफ भी उन्हें देखना चाहिए। आम आदमी पार्टी एक विकल्प के तौर पर देश के सामने है और जिस तरह से भारी बहुमत पंजाब की जनता ने दिया है, हो सकता है कि जनता की उम्मीदें आम आदमी पार्टी में बढ़े। मगर फिलहाल sachin pilot कोशिश करेंगे यहीं रहकर संघर्ष करें। मगर वसुंधरा राजे का क्या? बुलडोजर पर बैठकर सतीश पूनिया जश्न मनाते हुए बीजेपी कार्यालय जयपुर पहुंचे हैं। जैसे ही एग्जिट पोल के नतीजे आए, वसुंधरा राजे के हाथ से प्रेस नोट आया, शक्ति प्रदर्शन नहीं था, देव दर्शन था। किसे भुलावे में रखती हैं महारानी आप? सबने देखा क्या था, क्या क्या बोली, क्या क्या लोगों ने सुना, उसे वापस नहीं लौटाया जा सकता। आपको याद होना चाहिए कि जब आप मुख्यमंत्री बनने के लिए दिल्ली से आई थी तो रैली करके नहीं बनी थी, दिल्ली वालों ने भेजा था। और जिस तरह से जीत दर्ज की है नरेंद्र मोदी की टीम ने, लगता नहीं कि वसुंधरा राजे का कोई भविष्य राजस्थान में रह पाएगा। वसुंधरा राजे अब यहाँ से धीरे धीरे हाशिए पर जाएंगी। अब मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ना जाने उनका कौन सा उपयोग प्रयोग कर पाते हैं, लेकिन फिलहाल कहा जा सकता है कि जिस तरह से नए नए लोगों को मुख्यमंत्री का चेहरा बीजेपी बना रही है, भले ही वो चुनाव हार जाएं जीतें, मगर एक्सपेरिमेंट करने से वो डर नहीं रहे हैं। राजस्थान में कोई नया चेहरा ही आएगा। वसुंधरा राजे का युग बीजेपी में अब माना जा रहा है कि इस जीत के बाद हमेशा हमेशा के लिए, कम से कम मुख्यमंत्री पद के लिए तो खत्म हो गया है। अब कोई संभावना दिख नहीं रही है। उन्होंने दरवाज़ा पहले ही बंद कर दिया है, क्योंकि पहली ऐसी ये पूर्व मुख्यमंत्री हैं जिनको मुख्यमंत्री के पद से उतरने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अकेले मिलने के लिए 10 सेकंड का भी वक्त नहीं दिया है। संदेश साफ है कि आपकी जरूरत फिलहाल हमें नहीं है, जहां पार्टी कहती है वहां काम करना होगा। और पीछे बेटे दुष्यंत सिंह का बोझ भी है, उनका करियर का भी ध्यान रखना है, इसलिए महारानी चक्रव्यूह में फंसी हुई हैं। मगर वही बड़ी बात है, कि अगर कांग्रेस यहाँ से सीखती नहीं है, समझती नहीं है, तो फिर कांग्रेस का भविष्य क्या है। हमारी नज़रें इस पर लगी रहेगी, लेकिन हमने आपसे वादा किया था कि तमाम परेशानियों के बावजूद हम रीट के मामले पर आपसे बातचीत करते रहेंगे। फिलहाल 24 घंटे में जांच के नाम पर कुछ भी नहीं हुआ है। अब कहा जा रहा है कि बहुत जल्दी इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने जा रही है और 2-4 दिनों के अंदर ही ईडी भी अपनी जांच शुरू कर देगी। ऐसे में उम्मीद है कि ईडी और सुप्रीम कोर्ट से कुछ इंसाफ मिल पाएगा, वरना जिस तरह के हालात राज्य सरकार ने कर दिए हैं बेरोजगारों के साथ, आप देख ही रहे हैं। परीक्षा दर परीक्षा रद्द होती जा रही हैं, नई परीक्षाएं कब होंगी इसके लिए कोई कैलेंडर नहीं जारी हो रहा है, कोई सिलेबस नहीं जारी हो रहा है। बेरोजगार खून के आंसू रो रहे हैं और सरकार अपना स्वागत करवाने में लगी हुई है। रोजाना मुख्यमंत्री निवास में लोगों को बुलाकर स्वागत करवाया जा रहा है। काश इस तरह का स्वागत बेरोजगारों को किया जाता, उन्हें रोजगार देकर, मगर बेरोजगार वोट बैंक नहीं है, इसीलिए उन्हें कोई पूछता नहीं। जिस तरह के परिणाम आए हैं उसने बता दिया है कि देश की जनता अब जाति और धर्म से आगे देखना शुरू कर दी है। Rajasthan Tak के लिए जयपुर से शरद कुमार।